जो भी चाहूं वो मैं बाओं जिन्दगी में जीत जाओं बस इतना सा ख्वाब है मैं मुझे ऐसी ट्रिक्स बताई कि मुझे तो प्यानो बजाना आ गया और मैं भी अब मैं कीता ही प्यानो बजाने रगी हूँ अगर आपके पास हार्मोनिया में और अच्छी बात है क्योंकि हार्मोनियों क्लासिकल तो है है बैस्ट है आपको पता है यह तो उससे कोई फरक नहीं है अगर आप पर पासे प्यानो है या हार्मोनिया और प्यानो की जो ट्रेनिंग है उसमें सबसे अच्छी चीज बचू क्या है कि जो हमारा संगीत शुरू होता है वो सा की रियाज से शुरू होता है ठीक है जितनी देर तक आप सा का रियाज उस पे करेंगे उतना ही ज्यादा आपको फार्दा होगा अगर आप प्यानो पे कुछ भी चीज प्ले करते हैं ठीक है और उसके साथ उसको गाते हैं तो आपकी सिंगी मिखर कराएं बड़ बहुत मुश्किल होता है स्टाटिंग में तो आज मैं आपको यह बता लूँ मैंने आपको पहली भी बोड़ा है कि आपके पास आपको पारी बच्चों ने मुझे अपनी प्ले करके बिंचे मैं आज आपको एक कुछ एक बॉली बुच सॉंग बता रही हूं वो सकता है कि आपको लगे आपका एक उसमें चैलेंज है कि स्टाटिंग की पहली लाइन जो मैं बजाऊंगी ठीक है प्यानो लर्णिंग में वो कि आपको यह सॉंग पहचानना भी है और गाकी भी दिखाना है मुझे कि आपको यह मुझे आपको यह सुछ वो आपको यह सॉंग जो जो इसका प्याइव देखाना है तो प्यारे बचो आपको ये सौंग गाना भी है और बजाना भी है तो बचो आज की जो एक्टिविटी है उसमें आप सब भी पांटिसिपेट कीजे अगर आपके पास प्यानो नहीं भी है तो आप लोग अपने फोन में डाउनोड कर सकते हैं और उसमें जो भी कीज होती है वो मैम आपको सिखाएंगी और आप उनको अच्छे से सीख सकते हैं तो इसलिए आज की जो एक्टिविटी है मजैस्टिक म्यूजिक क्लास में प्यानो नहीं उसमें पार्टिसिपेट कीजे मैं भी आपके साथ हूँ और हम सब आपके साथ हैं